नमस्कार फ्रेंड्स, आपका स्वागत है मेरे इस नए वीडियो में। फ्रेंड्स, रेलवे के प्रीवियस एग्जाम्स में पूछे हुए कंप्यूटर के क्वेश्चंस हम कवर कर रहे हैं और फ्रेंड्स इस सीरीज़ के कुल पाँच वीडियोज अपलोड हो चुके हैं। ये इस सीरीज़ का पार्ट नंबर सिक्स रहेगा। तो फ्रेंड्स, प्रत्येक क्वेश्चन के साथ में रेलवे भर्ती बोर्ड का नाम और फ्रेंड्स एग्ज़ाम किस पोस्ट के लिए था ये और कौन सी साल थी, ये सभी कुछ लिखा हुआ है। और फ्रेंड्स बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चंस हैं आपके आगामी ntpc और ग्रुप डी एग्जाम्स में काफ़ी हेल्पफुल रहेंगे। तो फ्रेंड्स पहला क्वेश्चन देख लेते हैं। सी डी आर डब्ल्यू एक डिस्क है, ये किस प्रकार की डिस्क है? सी डी आर डब्ल्यू ये पूछ रखा है। तीन ऑप्शंस दिए गए हैं आपको। सी डी आर डब्ल्यू की फुल फॉर्म मैं बता देता हूँ आपको, बहुत ही ज़रूरी है, पूछी जाती है। Compact disc, compact disc rewritable, ये इसकी फुल फॉर्म रहती है। तो इसकी फुल फॉर्म से ही पता चल रहा है, आर डब्ल्यू की पूरा नाम होता है रीराइटेबल, यानी दोबारा लिखा जा सकता है, इसमें मिटाकर दोबारा लिखा जा सकता है। तो ऑप्शन बी इसका राइट रहेगा, को मिटाकर फिर से उसमें लिखा जा सकता है, can be erased and rewritten, option B इसका करेक्ट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा जिप ड्राइव का एक उदाहरण है? जिप ड्राइव्स के उदाहरण कौन कौन से हैं? सीडी और डीवीडी। सीडी की full form compact disc, DVD की digital versatile disc, option B इसमें सही रहेगा। डीवीडी की फुल फॉर्म पूछ रखी है फ्रेंड्स इस क्वेश्चन में, rrb जेई के एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है 2015 में। डीवीडी की फुल फॉर्म होती है digital versatile disc, option B इसका, ऑप्शन सी इसका करेक्ट रहेगा friends, digital versatile disc. Next question देखते हैं, निम्न में से कौन सा मैग्नेटिक स्टोरेज सिस्टम का प्रकार नहीं है? तो friends floppy disk, hard disk और मैग्नेटिक टेप, ये फ्रेंड्स मैग्नेटिक स्टोरेज सिस्टम के प्रकार हैं। लेकिन कॉम्पैक्ट डिस्क ये मैग्नेटिक स्टोरेज सिस्टम का प्रकार नहीं है, ये क्या है? ऑप्टिकल स्टोरेज सिस्टम का प्रकार है। तो फ्रेंड्स ध्यान रखें, कॉम्पैक्ट डिस्क यानी सीडी इनसे अलग है। इनमें से कौन सा एक क्रमित एक्सेस मेमोरी है? Which is sequential access memory. Sequential access memory कौन सी है? तो फ्रेंड्स बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, तो ऑप्शन डी इसका सही रहेगा, मैग्नेटिक टेप ये क्रमित एक्सेस मेमोरी है, बाकी नहीं है। रैम का पूछ लिया जाता है कई बार, ऑप्शन दे दिया जाता है क्या इसमें क्या सही नहीं है रैम के बारे में। तो फ्रेंड्स ये एक क्रमित एक्सेस मेमोरी नहीं है, ये ऑप्शंस में कई बार पूछा गया है इस तरह का क्वेश्चन रैम और रोम के बारे में।
नेक्स्ट क्वेश्चन, एक मेगाबाइट कितने किलोबाइट के बराबर होता है? एक मेगाबाइट में होते हैं फ्रेंड्स एक हज़ार चौबीस किलोबाइट्स और एक हज़ार चौबीस मेगाबाइट्स किसके बराबर होती हैं? एक जीबी के बराबर होते हैं। तो फ्रेंड्स पहले क्वेश्चन में सी डी आर डब्ल्यू है वो सबसे पहले इंट्रोड्यूस हुआ था कौन से साल में? उन्नीस सौ सत्तानवे के साल में। और फ्रेंड्स पहले लिस्ट में जाकर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्ले लिस्ट आपको मिल जाएंगे, उसमें आप देख सकते हैं सभी वीडियोज़ प्रीवियस एग्जाम्स में पिछले पाँच वर्षों के एग्जाम्स में पूछे हुए कंप्यूटर के क्वेश्चंस मैंने कवर किए हैं। तो फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। इनमें से कौन सी इकाई कंप्यूटर के डाटा स्टोरेज की सबसे छोटी इकाई है? तो इनमें से बतानी है आपको सबसे छोटी इकाई वैसे तो क्या होती है? बिट होती है। बिट सबसे छोटी होती है, उसके बाद निबल होती है, उसके बाद बाइट होती है और उसके बाद किलोबाइट, मेगाबाइट, इस तरह से होती हैं ये। तो इनमें से सबसे छोटी है मेगाबाइट। मेगाबाइट के बाद आती है गीगाबाइट, गीगाबाइट इसके बाद आती है, उसके बाद आती है टेराबाइट, फिर आती है पेटाबाइट। ये सीक्वेंस से मैंने लिख रखी है। एक हज़ार चौबीस एम बी बराबर होती हैं एक जी बी के, एक हज़ार चौबीस जी बी बराबर होती है एक टेराबाइट के, एक हज़ार चौबीस टेराबाइट बराबर होती है एक पेटाबाइट के। तो फ्रेंड्स इस तरह से अगला क्वेश्चन, एक जी बी के बराबर कितने के बी होते हैं? एक जी बी में कितने के बी होती हैं? एक जी बी बराबर होता है एक हज़ार चौबीस एम बी और एक एम बी बराबर होता है, है एक हज़ार चौबीस किलोबाइट। तो दो बार एक हज़ार चौबीस, एक हज़ार चौबीस आ गया, तो ऑप्शन सी इसका राइट रहेगा। आसानी से कैलकुलेट कर सकते हैं फ्रेंड्स इनको, ऑप्शन सी इसका करेक्ट रहेगा। चार बिट्स का समूह एक खाली स्थान बनाता है, तो चार बिट्स मिलकर क्या बनाती हैं? एक निब्बल। एक निब्बल बराबर होता है चार बिट्स के, और आठ बिट किसके बराबर होती हैं? एक बाइट के। तो ये याद रखें फ्रेंड्स, बिट को ऐसे लिखा जाता है, बी स्मॉल में लिखा जाता है, ना कि कैपिटल में। कैपिटल में बाइट का बी लिखा जाता है। तो फ्रेंड्स ऑप्शन एक सौ उनतीस का ऑप्शन बी राइट रहेगा। फ्रेंड्स चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, चैनल का नाम है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन, मेमोरी और स्टोरेज में यह अंतर होता है कि मेमोरी खाली स्थान होता है वह स्टोरेज खाली स्थान होता है। तो मेमोरी क्या होती है? टेम्परेरी होती है और स्टोरेज परमानेंट रहती है। ऑप्शन ए इसका करेक्ट रहेगा। एक गीगाबाइट लगभग है, एक गीगाबाइट किसके बराबर होता है? तो फ्रेंड्स ये बराबर होता है एक गीगा, एक गीगाबाइट। ऑप्शन सी इसका करेक्ट रहेगा। और नीचे ये करके भी बता रखा है, एक किलोबाइट बराबर एक हज़ार चौबीस बाइट यानी दस की तीन बाइट्स, एक एम बी बराबर एक हज़ार चौबीस किलोबाइट्स यानी दस की छः, छः बाइट्स।
देखिए एक किस तरह से निकालते हैं। एक एम बी बराबर एक हज़ार चौबीस किलो बाइट्स होते हैं। तो एक एम बी में कितने बाइट्स हो गए? एक हज़ार चौबीस गुणा एक हज़ार चौबीस, ये इतने बाइट हो गए। तो दस की तीन गुणा दस की तीन, तो दस की छः हो गए, दस की छः बाइट्स हो गए कुल। एक जी बी में कितने बाइट्स हो गए? तीन बाइट्स और दस की तीन बाइट्स और जोड़ दीजिए इसमें, तो दस की नौ बाइट्स कुल हो गए। एक गुणा दस की पावर नौ बाइट्स, ऑप्शन सी इसका करेक्ट रहेगा, एक गीगाबाइट में रहती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इसी तरह का है। एक टेराबाइट एक टीबी कितने मेगाबाइट यानी एमबी के बराबर होता है? तो एक टेराबाइट में होती हैं एक हज़ार चौबीस जी बी और एक जीबी एक जीबी में कितना होता है? एक हज़ार चौबीस एम बी। तो एक टेराबाइट बराबर हो गया एक हज़ार चौबीस गुणा एक हज़ार चौबीस एम बी। ये लिख सकते हैं इसको, ऑप्शन डी इसका करेक्ट है। नेक्स्ट, किसी संगठन के भीतर कार्यरत कर्मचारियों को कनेक्टिविटी प्रदान करने के लिए साझा नेटवर्क को क्या कहते हैं? तो किसी संगठन के भीतर उसके कर्मचारियों को कनेक्ट करने के साझा नेटवर्क को कहते हैं इंट्रानेट। इंट्रानेट इसको बोलते हैं, ऑप्शन बी इसमें करेक्ट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, आपके सिस्टम और बाहरी दुनिया के बीच में रोक लगाकर आपके सिस्टम का बचाव कौन करता है? तो आपके सिस्टम और बाहरी दुनिया के बीच में रोक लगाकर आपके सिस्टम का बचाव कौन करता है? फायरवॉल। फायरवॉल यानी ऑप्शन ए इसका सही रहेगा, एक सौ चौंतीस का ऑप्शन ए। जिस तरह से फ्रेंड्स पुराने टाइम में राजा महाराजाओं के जो महल होते थे उसके चारों ओर इस तरह से खाई वगैरह और आग के लिए सिस्टम तैयार किया जाता था, पेट्रोल वगैरह, डीजल जो मिट्टी का तेल वगैरह बिछाया जाता था ताकि जब भी अटैक हो तो वहाँ पर आग लगा दी जाए। इसी तरह कंप्यूटर को बाहरी दुनिया हैकिंग से बचाने के लिए उसके सिस्टम में क्या होता है? फायरवॉल यानी आग की दीवार होती है हिंदी में, लेकिन फायरवॉल इसको बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से कौन सी एक वायरलेस टेक्नोलॉजी नहीं है? तो फ्रेंड्स ब्लूटूथ एक वायरलेस टेक्नोलॉजी है, आप सभी ने यूज किया होगा मोबाइल वगैरह में। और वाईफाई ये भी वायरलेस टेक्नोलॉजी है, आप सभी इनका बेनिफिट लेते होंगे। एक पारंपरिक टेलीफोन, जो पुराना टेलीफोन था जो वायर से कनेक्टेड था, वो वायरलेस टेक्नोलॉजी का हिस्सा नहीं है, ऑप्शन बी इसका करेक्ट रहेगा। मॉडेम का प्रयोग पर्सनल कंप्यूटर के साथ किस कार्य को अंजाम देने के लिए किया जाता है? तो मॉडेम कंप्यूटर, मॉडेम किस लिए करते हैं मॉडेम का उपयोग? मॉडेम की फुल फॉर्म होती है मॉड्यूलेटर, डीमॉड्यूलेटर बहुत ज़्यादा पूछी जाती है फ्रेंड्स। मॉड्यूलेटर, डीमॉड्यूलेटर इसकी फुल फॉर्म रहती है। इसका प्रयोग पीसी के साथ किस लिए किया जाता है? डिजिटल को अनालॉग और फिर अनालॉग सिग्नल्स को डिजिटल सिग्नल्स में बदलने के लिए, यानी इनका आपस में कन्वर्जन करने के लिए डिजिटल सिग्नल को अनालॉग में बदल सकते हैं और अनालॉग को डिजिटल सिग्नल में भी इसकी सहायता से, मॉडम की सहायता से बदला जा सकता है। नेक्स्ट, टर्मिनलों के बीच सूचना के आदान प्रदान से जुड़ी कंप्यूटर कोड को क्या कहते हैं? टर्मिनलों के बीच सूचना के आदान प्रदान से जुड़ी कंप्यूटर कोड को कहते हैं ASCII code, A S C double I code. ASCII code इसकी फुल फॉर्म होती है American standard code of information interchange, American standard code of information interchange. Option A इसका करेक्ट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा विकल्प अर्ध द्वैध संचार उपकरण का उदाहरण है? तो कौन सा उपकरण है friends? Walkie talkie. Cricket matches में आपने देखा होगा जो अंपायर हैं डिसीजन के बाद यदि थर्ड अंपायर से बात करने के लिए किसका इस्तेमाल करते हैं? वॉकी टॉकी का। तो वही वॉकी टॉकी होता है फ्रेंड्स। फिल्मों में आपने police को भी बात करते हुए देखा देखा होगा, वॉकी टॉकी का यूज किया जाता है। तो ये एक अर्धद्वैध संचार उपकरण होता है। दो पक्षों के बीच कम्युनिकेशन करने का एक ऐसा समझौता है जो यह बताता है कि कम्युनिकेशन कैसे किया जाए, तो इसको बोलते हैं प्रोटोकॉल। प्रोटोकॉल एक नियमों का सेट होता है फ्रेंड्स, जो कम्युनिकेशन करते समय कम्युनिकेशन कैसे किया जाए इसके नियमों के बारे में रहता है। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन, अनाधिकृत उपयोग से नेटवर्क की रक्षा करने के लिए खाली स्थान इंटरनेट प्रोटोकॉल को अवरुद्ध करता है। तो फ्रेंड्स, बाहरी अटैक से, बाहरी हैकिंग से बचाने के लिए किसका उपयोग करते हैं? फायरवॉल। फायरवॉल हमें बचाता है बाहरी तत्वों से कंप्यूटर को। ऑप्शन ए इसका करेक्ट रहेगा। आईएसपी का पूरा नाम क्या है? इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर। ये इसकी फुल फॉर्म है इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर आईएसपी की। नेक्स्ट, इनमें से कौन सा एक सामान्य महत्व का नेटवर्क है? तो कौन सा सामान्य महत्व का लोकल नेटवर्क है? लोकल एरिया नेटवर्क, लैन। और एक मैन होता है फ्रेंड्स मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क, एक होता है वैन, वैन यानी वाइड एरिया नेटवर्क, जो बहुत ज़्यादा यूज किया जाता है, जिसको इंटरनेट भी बोलते हैं। इंटरनेट की फुल फॉर्म होती है इंटरनेशनल नेटवर्क। तो ये थे क्वेश्चंस फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स आज का क्वेश्चन रहेगा आपसे, इंटरनेट के खोजकर्ता कौन है? इंटरनेट के खोजकर्ता का नाम कमेंट बॉक्स में जल्दी से नाम बताइए। और एक और क्वेश्चन रहेगा, अंतर्राष्ट्रीय कंप्यूटर साक्षरता दिवस ये दिसंबर महीने में मनाया जाता है फ्रेंड्स, किस तारीख को मनाया जाता है कंप्यूटर साक्षरता दिवस? एक दिसंबर को, दो दिसंबर को या फिर तीन दिसंबर को। फ्रेंड्स आपका बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो को देखने के लिए। वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और इसी तरह के वीडियो ज़रूर देख लीजिए प्लेलिस्ट में जाकर कंप्यूटर से संबंधित, और अपने फ्रेंड्स में व्हाट्सएप ग्रुप, फेसबुक ग्रुप्स में ज़रूर शेयर कीजिए इस वीडियो को। धन्यवाद।